जय हिंद दोस्तों, ALL INDIAN JOBS में आपका स्वागत है। तो आज हम बात करने वाले हैं फिर नए सेशन के नए Test series के बारे में। तो अगर आपने यूट्यूब चैनल पर अभी तक नए हैं तो वीडियो के नीचे लाल बटन सब्सक्राइब जरूर दबा दें और बेल आइकन भी दबा दें, जिससे हर अपडेट सबसे पहले आप तक हम पहुंचा सकें। तो फ्रेंड, मैं आशा करता हूं कि आपने मेरे जितने भी Test series हैं आप अच्छी तरह से देखकर क्वेश्चनों को अच्छी तरह से सीखते होंगे। तो फ्रेंड चलिए अब बिना देरी किए चलते हैं नेक्स्ट Test series में, आज के Test series में, जिसमें आपको कितना क्वेश्चन सही कर पाते हैं डेली जैसे आपने लिखते आ रहे हैं, आप फिर से लिखिएगा कि आपका क्वेश्चन कितना सही हो रहा है। चलिए लिख, चलिए चलते हैं वीडियो की ओर। तो फ्रेंड Test series शुरू से करने से पहले आपको रूल में बता दूं, जैसे कि आपको 201 नंबर क्वेश्चन है तो 201 का अगर आपको आंसर पता है तो कुछ नहीं, कमेंट में आपको आकर लिखना होगा ए बी सी या डी, जो भी आपको राइट आंसर पता है। तो चलिए हम बात करते हैं सबसे पहले नंबर क्वेश्चन की ओर। तो अगर कोई भी डाउट रहा है कमेंट करके ज़रूर पूछें। कोई साइकिल वाहक किसी मोड़ में घूमता है तो वह कैसा हो जाता है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट। चलिए देखते हैं so answer. Option B is right answer, अंदर की ओर झुकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो फिर नेक्स्ट और अगला क्वेश्चन हमारा, जब हम रबर के गद्दे पर, गद्दे वाले सीट पर बैठते हैं या गद्दे पर लेटते हैं तो उसका आकार परिवर्तित हो जाता है, ऐसे पदार्थ में पाया जाता है। क्या पाया जाता है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। फास्ट कमेंट। चलिए देखते हैं so answer. Option D is right answer, स्थितिक ऊर्जा। तो क्या रहेगी, रबड़ वाले गद्दे क्या वो होते स्थित रहते, उसके उस, उस पर क्या रहते हैं, हम लोग जो भी उस पर प्रेशर डालते हैं तो बाहर से प्रेशर रहता है, इसलिए वो रबड़ कैसे अवस्था में रहेगा, स्थिति ऊर्जा अवस्था में रहेगा, स्थितिज ऊर्जा में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा नियम इस कथन को वैध ठहराता है कि द्रव का न तो सर्जन किया जा सकता है ना ही विनाश? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट। देखते हैं so answer. Option A is right answer, ऊर्जा संरक्षण का नियम। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन हमारा है, कोई भी नाव डूब जाएगी यदि वह पानी हटा, हटाती है तो अपने क्या होता है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी।
चलिए देखते हैं so answer. Option A is right answer, आयतन के बराबर। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन हमारा है 205 नंबर, द्रव के आंशिक या पूर्णतः डूबे हुए किसी ठोस द्वारा प्राप्त उछाल की मात्रा निर्भर करती है किस पर? ऑप्शन ए, बी, सी या D. So fast answer comment करें जल्दी। चलिए देखते हैं so answer. Option A is right answer, ठोस द्वारा हटाए गए द्रव की मात्रा पर। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन हमारा, लैंप की बत्ती में तेल चढ़ता है क्यों? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से fast comment. So answer option B is right answer, capillary क्रिया के कारण। इसको हिंदी में क्या बोलते हैं? केशिकत्व के कारण। इसका right answer option B, capillary के कारण, क्रिया के कारण, और इसको हिंदी में क्या बोला जाता है? केशिकत्व के कारण। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। नेक्स्ट और अगला क्वेश्चन हमारा, सुई का पानी के ऊपर तैरने का कारण है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। सो फास्ट आंसर जल्दी कमेंट करें। चलिए देखते हैं so answer. Option A is right answer, पृष्ठीय तनाव। नेक्स्ट और अगला क्वेश्चन है हमारा, पानी से निकालने पर शेविंग ब्रश, जो हम लोग शेविंग करते हैं उसमें ब्रश के बाल आपस में चिपक जाते हैं, इसका कारण है, क्या कारण है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट। शेविंग ब्रश के बारे में पूछ रहा है, वापस में क्या होता है? चिपक जाते हैं। जल्दी से फास्ट कमेंट। चलिए देखते हैं so answer. Option B is right answer, पृष्ठीय तनाव। पृष्ठीय तनाव के कारण ये आपस में चिपक जाते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन हमारा, द्रव की बूंदे की आकृति गोलाकार होने का कारण? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट। चलिए देखते हैं so answer. Option C is right answer, पृष्ठीय तनाव। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन हमारा, यदि लोलक की लंबाई चार गुनी कर दी जाए तो लोलक के झूलने का समय? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। क्या हो जाएगा? जल्दी से फास्ट कमेंट। चलिए देखते हैं so answer. Option D is right answer, दुगना हो जाएगा। अगर किसी लोलक को इसकी लंबाई चार गुनी कर दी जाए तो उसका झूलने का समय क्या हो जाएगा? दुगना हो जाएगा।
नेक्स्ट अगला क्वेश्चन हमारा, वॉशिंग मशीन का कार्य सिद्धांत है। ऑप्शन ए, बी, सी या डी। चलिए देखते हैं so answer. Option C is right है, अपकेंद्रक, अपकेंद्रण, सी इज राइट आंसर. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अपकेंद्रण, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है हमारा, एक लिफ्ट में किसी व्यक्ति का प्रत्यक्ष भार वास्तविक भार से कम होता है जब लिफ्ट जा रही है, कहाँ जा रही है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। सो आंसर जल्दी से करिए, देखते हैं। Option D is right answer, त्वरण के साथ नीचे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। नेक्स्ट और अगला क्वेश्चन है हमारा, पानी में लोहे की सुई डूब जाती है लेकिन जहाज तैरता रहता, यह सिद्धांत किस पर आधारित है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट, देखते हैं सो आंसर। आर्किमिडीज के सिद्धांत पे। Option B is right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन हमारा है, पानी के एक पानी के गिलास में एक बर्फ का टुकड़ा, ठीक है, टुकड़ा तैर रहा है। जब बर्फ पिघल जाता जाती है तब पानी का स्तर में क्या प्रभाव होता है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट। चलिए देखते हैं so answer. Option C is right answer, उतना ही रहता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है हमारा, भारहीनता के आधार पर एक मोमबत्ती की ज्वलता का आकार हो जाएगा कैसा? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट। चलिए देखते हैं so answer. Option B is right answer, वही रहेगा, भार में कोई परिवर्तन नहीं होगा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित में से किसकी इकाई न्यूटन मीटर नहीं है? क्या पूछ रहा है? नहीं है पूछ रहा है। ऑप्शन ए, बी, सी या डी। चलिए so answer. Option A is right answer, बल। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है हमारा, वस्तु को गर्म करने पर उसके अणुओं में क्या हो जाता है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट, देखते हैं so answer. Option A is right answer, चाल बढ़ जाती है।
नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन ऊष्मा का मात्रक नहीं है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट। ऊष्मा का मात्रक नहीं है। चलिए देखते हैं so answer. Option B is right answer, degree Celsius. Next अगला क्वेश्चन है, इनमें जब जल ऊंचाई से गिराई जा गिर ऊंचाई से गिरता है तो उसका ताप क्या होता है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जब जल ऊंचाई से गिरता है तो क्या होता है, उसका ताप में क्या हो जाता है? चलिए देखिए right answer, option B right answer, बढ़ जाता है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, चावल को पकाने में कहाँ अधिक समय लग, लगेगा? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। फिर से सुन लीजिए क्वेश्चन, चावल को पकाने में कहाँ अधिक समय लगेगा? जल्दी से फास्ट कमेंट। चलिए देखते हैं, माउंट एवरेस्ट पर, यानी अधिक ऊंचाई पर। ठीक है, अधिक ऊंचाई पर यानी आपको जितनी ऊंचाई पर जाएगा वहां से आपको चावल को पकाने में ज़्यादा समय लगेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, वह ताप जिस पर बर्फ, पानी और वाष्प संतुलन में रहता है कहा जाता है, क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। चलिए देखते हैं so answer. Option B is right answer, त्रिक बिंदु। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन हमारा, किसी द्रव का वाष्पीकरण होने से उसका तापमान क्या हो जाता है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट। क्या होगा? घटेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तापमान घट जाता है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, निम्नतापी इंजनों का अनुप्रयोग होता है किसमें? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट। चलिए देखते हैं so answer. Option C is right answer, rocket परिशुद्धिकरण में। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है हमारा, वायुमंडल में प्रकाश का विसरण का कारण है। ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट। चलते देखते हैं so answer. Option D is right answer, धूल और कल के कारण। धूल और कल कण के कारण प्रकाश ज़्यादा विस्तृत हो जाता है, विसरण हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। तो फ्रेंड ये आज के लिए लास्ट क्वेश्चन जिसको आपको कमेंट करके बताना होगा कि इसका राइट आंसर क्या होगा। मैं आपको क्वेश्चन बोलूँगा, आंसर आपको खुद देना है, मैं सो आंसर नहीं करने वाला हूँ, ठीक है, आप सुन लिए, आपको कमेंट करके ही बताना होगा। आकाश का रंग नीला प्रतीत होता है, ऑप्शन ए, बी, सी या डी। किसके कारण आकाश का रंग नीला प्रतीत होता है?
ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से कमेंट करके बताइए। आकाश का रंग नीला प्रतीत होता है। इसको कमेंट आपको करके ही बताना है, राइट आंसर आपको ही बताना है। तो फ्रेंड वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर दे, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन भी दबा दे, जिससे हर अपडेट सबसे पहले आप तक हम पहुंचा सके। जब तक ले जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम, आपका दिन शुभ हो।